आप लोग फोटो देखकर समझ गए होंगे कि आज हम लोग किसके बारे में बात करने वाले हैं। आज हम लोग बात करेंगे हॉकी के जादूगर के बारे में। हॉकी के जादूगर की कहानी देखेंगे। इनका नाम क्या है? मेजर ध्यानचंद। और आप लोगों को मालूम होगा कि कुछ समय पहले हमारी सरकार ने जो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार हुआ करता था, जो शुरू कब हुआ था? उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में शुरू हुआ था। इसका नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न कर दिया गया था। और आप देखिए इनकी कहानी बड़ी संघर्ष भरी रही है, लेकिन अंतिम समय में जो अंतिम सफर रहता है उसमें बहुत बुरी तरह से इनका समय कटा है। उस समय को भी हम लोग देखेंगे। आप लोग इनकी पिक्चर भी अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। और मेजर ध्यानचंद का जन्म उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद में 29 अगस्त 1905 को हुआ था। और अगर आप देखना चाहें ना, उत्तर प्रदेश देख लीजिए, उत्तर प्रदेश में इलाहाबाद पड़ता है और उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ, इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है। राज्यों में बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड। सबसे ज्यादा राज्यों से सीमा लगती है 8 राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश से। उत्तर प्रदेश आपका राजनीति की दृष्टि से भी काफी महत्वपूर्ण है। यहाँ विधानसभा में 403 सीटें हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें आप लोगों को देखने को मिलेंगी। और ऐसा कहा जाता है कि जो दिल्ली की गद्दी है ना, उसका रास्ता उत्तर प्रदेश से ही निकलकर आता है। और अधिकतर प्रधानमंत्री, अगर सूची आप लोग उठा के देखें ना, तो अधिकतर प्रधानमंत्री उत्तर प्रदेश से ही निकल के आए हुए हैं। तो इलाहाबाद में इनका जन्म होता है और उनके पिता का नाम समेश्वर सिंह था और वो राजपूत परिवार से थे, जो ब्रिटिश इंडियन आर्मी में एक सूबेदार के रूप में इनके पिता काम करते थे। साथ ही हॉकी गेम गेम खेला करते थे। ध्यानचंद के दो भाई थे, एक का नाम मूल सिंह, दूसरे का नाम रूप सिंह था। रूप सिंह भी ध्यानचंद की तरह हॉकी खेला करते थे, जो अच्छे खिलाड़ी थे। और रूप सिंह स्टेडियम कहाँ है आप लोग बताइएगा, ये नीचे बताइएगा। ध्यानचंद के पिता समेश्वर आर्मी में थे और जिस वजह से उनका तबादला आए दिन कहीं ना कहीं होता रहता था। और इस वजह से ध्यानचंद ने कक्षा 8वीं के बाद अपनी पढ़ाई छोड़ दी और बाद में ध्यानचंद के पिता उत्तर प्रदेश के झांसी में आ बसे थे।
हॉकी की शुरुआत की अगर हम बात करें तो युवावस्था में ध्यानचंद को हॉकी से बिल्कुल लगाव नहीं था। उन्हें रेसलिंग बहुत पसंद थी। उन्होंने हॉकी खेलना अपने आसपास के दोस्तों के साथ खेलना शुरू किया था, जो पेड़ की डाली से हॉकी स्टिक बनाते थे और पुराने कपड़ों से बॉल बनाया करते थे। आप लोगों ने देखा होगा, आप भी बचपन में इस तरह की बॉल बनाते हैं, बैट बनाते हैं, लकड़ी से बॉल बैट बना लेते हैं और कपड़े से गेंद बना लेते थे और खेलते थे। चौदह साल की उम्र में भी एक हॉकी मैच देखने अपने पिता के साथ गए। वहां एक टीम दो गोल से हार रही थी। ध्यानचंद ने अपने पिता को कहा कि वो इस हरा हारने वाली टीम के लिए खेलना चाहते थे। वो आर्मी वालों का मैच था, तो उनके पिता ने ध्यानचंद को खेलने की इजाजत दी थी और ध्यानचंद ने उस मैच में चार गोल किए और उनके इस रवैये और आत्मविश्वास को देख आर्मी ऑफिसर बहुत खुश हुए। उन्हें आर्मी ज्वाइन करने को कहा और 1922 में 16 साल की उम्र में ध्यानचंद पंजाब रेजिमेंट में एक सिपाही बन जाते हैं और आर्मी में आने के बाद ध्यानचंद ने हॉकी खेलना शुरू किया और उन्हें ये पसंद आने लगा। और सूबेदार मेजर भोले भोले तिवारी जो ब्राह्मण रेजिमेंट से थे, वे आर्मी में ध्यानचंद के मेंटर बने और उन्हें खेल के बारे में बेसिक ज्ञान दिया। और पंकज गुप्ता ध्यानचंद के पहले कोच कहे जाते हैं, गुरु कहे जाते हैं। उन्होंने ध्यानचंद के खेल को देखकर कह दिया था कि ये एक दिन पूरी दुनिया में चांद की तरह चमकेगा और उन्हीं ने ध्यानचंद को चंद नाम दिया था और जिसके बाद उनके करीबी उन्हें इसी नाम से पुकारने लगे थे। इसके बाद ध्यानचंद ध्यान सिंह का नाम ध्यानचंद पर बन गया था। और ध्यानचंद के खेल के ऐसे बहुत से पहलू थे जहां उनकी प्रतिभा को देखा गया था। एक मैच में उनकी टीम दो गोल से हार रही थी। ध्यानचंद ने आखिरी चार मिनट में तीन गोल मार टीम को जिताया था और यह पंजाब टूर्नामेंट मैच मैच झेलम में हुआ था। इसके बाद ही ध्यानचंद को हॉकी विजार्ड कहा गया था। और ध्यानचंद ने 1925 में पहला नेशनल हॉकी टूर्नामेंट खेल, गेम खेला था और इस मैच में विज उत्तर प्रदेश, पंजाब, बंगाल, राजपूताना और मध्य भारत ने हिस्सा लिया था। और इस टूर्नामेंट में उनकी परफॉर्मेंस को देखने के बाद उनका सिलेक्शन भारत की इंटरनेशनल हॉकी टीम में हुआ था। और अंतर्राष्ट्रीय खेल कैरियर की अगर हम लोग बात करें तो 1926 में न्यूजीलैंड में होने वाले एक टूर्नामेंट के लिए ध्यानचंद का चुनाव होता है और जहां एक मैच के दौरान भारतीय टीम ने 20 गोल किए थे, जिनमें से 10 तो ध्यानचंद के ने लिए थे। और इस टूर्नामेंट में भारत ने 21 मैच खेले थे और जिसमें से 18 भारत विजयी रहा था, एक हार गया था और दो ड्रा हुए थे, यानी कि खतरनाक खेला इन्होंने। और भारतीय टीम ने पूरे टूर्नामेंट में एक सौ बानवे गोल किए थे, जिनमें से ध्यानचंद ने 100 गोल मारे थे। और यहां से लौटने के बाद ध्यानचंद को आर्मी में लांस नायक बना दिया गया था, प्रमोशन दे दिया गया था।
और 1927 में लंदन के फोल्क स्टोन स्टोन फेस्टिवल में भारत ने 10 मैचों में बहत्तर गोल किए और जिससे, जिसमें से ध्यानचंद ने छत्तीस गोल किए थे। कितने? 36। फिर आप देखेंगे कि 1928 में एम्स्टर्डम ओलंपिक गेम भारतीय टीम का फाइनल मैच नीदरलैंड के साथ होता है और जिसमें तीन गोल में से दो गोल ध्यानचंद ने मारे थे और भारत को पहला स्वर्ण पदक जिताया था, गोल्ड मेडल। फिर आप देखेंगे कि 1932 में लॉस एंजल्स ओलंपिक गेम में भारत का फाइनल मैच अमेरिका के साथ था, जिसमें भारत ने रिकॉर्ड तोड़ 23 गोल किए थे और तेईस एक सात के तेईस एक सात जीत हासिल कर स्वर्ण पदक हासिल किया था। और यह वर्ल्ड रिकॉर्ड कई सालों बाद 2003 में टूटा है। उन 23 गोलों में से 8 गोल ध्यानचंद ने मारे थे और इस इवेंट में ध्यानचंद ने दो मैच में 12 गोल मारे थे। इसके बाद आप देखेंगे कि 1932 में बर्लिन ओलंपिक में लगातार तीन टीम हंगरी, अमेरिका और जापान को जीरो गोल से हराया था और इस इवेंट के सेमीफाइनल में भारत ने फ्रांस को 10 गोल से हराया था और जिसके बाद फाइनल जर्मनी के साथ हुआ और इस फाइनल मैच में इंटरवल तक भारत के खाते में सिर्फ एक गोल आया था और इंटरवल में ध्यानचंद ने अपने जूते उतार दिए और नंगे पांव गेम को आगे खेला और जिसमें भारत को आठ एक से जीत हासिल हुई और स्वर्ण पदक यानी कि गोल्ड मेडल जीता। ध्यानचंद की प्रतिभा को देखकर जर्मनी के महान हिटलर ने ध्यानचंद को जर्मनी आर्मी में हाई पोस्ट में आने का ऑफर भी दिया था। हिटलर के बारे में आप लोग पढ़ते हैं, लेकिन ध्यानचंद को भारत से बहुत प्यार था और उन्होंने इस ऑफर को बड़ी श्रेष्ठता से मना कर दिया था। आज के कोई होता तो चला जाता, आप देखते हैं। ध्यानचंद अंतर्राष्ट्रीय हॉकी को 1948 तक खेलते रहे। इसके बाद 42 साल की उम्र में उन्होंने रिटायरमेंट ले लिया और ध्यानचंद इसके बाद भी आर्मी में होने वाले हॉकी मैच को खेलते रहे। 1956 तक उन्होंने हॉकी स्टिक को अपने हाथों में थमा रहा और 34 साल देश की सेवा के बाद चंद चंद 29 अगस्त 1956 को भारतीय सेना से लेफ्टिनेंट के रूप में सेवानिवृत्त हुए। और क्यों कहा जाता था इन्हें हॉकी का जादूगर, ये आप लोगों में से कई लोगों के मन में ये सवाल बना रहता है। तो मेजर ध्यानचंद को हॉकी इतने कुशल खिलाड़ी थे कि जब वो खेलते थे गेंद उनकी हॉकी स्टिक से चिपक जाती थी और लोगों को शक रहता था कि इन्होंने अपनी स्टिक में कुछ लगा रखा है। उनसे इसी हॉकी खेलने के अंदाज से लोगों, लोग इनको हॉकी का जादूगर कहने लगे थे। और कहते हैं कि नीदरलैंड में एक मैच के दौरान मेजर ध्यानचंद की हॉकी से गेंद चिपकी रहने के कारण उनकी हॉकी स्टिक तोड़ी गई थी। लोगों को डाउट था कि कहीं इसमें कुछ लगाए हुए तो नहीं थे जिससे ये चिपक रही है। ठीक है, तो इस तरह से थे कौन, मेजर ध्यानचंद साहब। इनकी मौत की बात करें तो उन्हें लीवर का कैंसर हो गया था अंतिम समय में और मेजर ध्यानचंद को दिल्ली के एम्स हॉस्पिटल में जनरल वार्ड में भर्ती कराया गया था और 3 दिसंबर उन्नीस सौ को उनका देहांत हो गया था जनरल वार्ड में। और आप देखिए जितने भी हमारे स्वतंत्रता सेनानी कर लीजिए, इस तरह के आप देखिए कि महान खिलाड़ी कह लीजिए जिन्होंने देश का नाम ऊंचा किया, उनका अंतिम समय बहुत ही बुरा बीता। अंतिम समय में आप देखिए सब कोई साथ छोड़ दिया उनका। इनके अचीवमेंट की बात करें तो 1956 में भारत के दूसरे सबसे बड़े सम्मान पद्म विभूषण से पद्म भूषण से सम, ध्यानचंद को सम्मानित किया गया था। और पद्म भूषण आप सभी जानते हैं कि उन्नीस सौ चौवन से शुरू हुआ था। उनके जन्म दिवस पर 29 अगस्त को नेशनल स्पोर्ट डे की तरह मनाते हैं, राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में आप लोग 29 अगस्त को इनके जन्मदिन को मनाते हैं। ध्यानचंद की याद में डाक टिकट शुरू की गई थी और दिल्ली में ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम का निर्माण कराया गया था। Major Dhyan chand sport university Meerut में आपको देखने को मिलेगा। राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड का नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न भी कर दिया गया है। और 2014 में मेजर ध्यानचंद का नाम भी भारत रत्न पुरस्कार के लिए नामित था, लेकिन वह पुरस्कार सचिन तेंदुलकर को मिल गया था। बीबीसी ने अमेरिकी बॉक्सर मोहम्मद अली की तुलना मेजर ध्यानचंद से की थी। तो एक शॉर्ट कहानी biography आप लोग कह लीजिए मेजर ध्यानचंद की है। और इस तरह के हमारे खिलाड़ी रहते हैं तो उनके बारे में मुझे लगता है कि एक सामान्य जानकारी आप सभी को होनी चाहिए। और भी अगर आपकी दिलचस्पी है किसी के बारे में जानने की तो उसका नाम आप लोग नीचे लिख सकते हैं, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है।